एक लड़की Gopalganj जिले के कुचायकोट थाना के भीतर घुसती है, पूछती है कि थानाध्यक्ष साहब कहाँ हैं, और उसके बाद थानाध्यक्ष साहब से मिलकर वो लड़की कहती है कि हम फरार नहीं हुए हैं, हम अपने प्रेमी के साथ भागे हैं, हम उससे शादी कर चुके हैं और हमको उसी के साथ रहना है। थानाध्यक्ष साहब कहते हैं कि तुम कौन हो? वो लड़की कहती है कि मेरी माँ थाने में आकर इस बात का शिकायत दर्ज करा चुकी है कि मेरा अपहरण हुआ है, लेकिन हुजूर असलियत ये है कि हम अपने प्रेमी के साथ भागे थे और इसीलिए भागे थे क्योंकि मेरी माँ नहीं चाहती थी कि हम उसके साथ रहे। ये सब थानाध्यक्ष साहब चुपचाप खड़े होकर सुन रहे थे। लड़की अपनी व्यथा बता रही थी। वो बता रही थी कि वो पांच महीने पहले Gopalganj के थावे मंदिर में जाकर शादी कर चुकी है। वो अपने प्रेमी के साथ रह रही है और उसको अपने प्रेमी के साथ ही रहना है और उसकी मां इस बीच में अड़चन बन रही है और उसी की मां ने आकर झूठा केस थाने में लिखवा दिया है कि उसकी बेटी का अपहरण हो गया है, लेकिन असलियत यह है कि वो लड़की खुद से ही भागी थी। थानाध्यक्ष साहब ये सब कुछ चुपचाप सुन लेते हैं और उसके बाद उस लड़की का मेडिकल टेस्ट करवाया जाता है, उम्र का जांच होता है। वो लड़की कह रही है कि हम बालिग हैं और पांच महीने पहले अपने प्रेमी से शादी कर चुके हैं। लड़की की मां 22 जून को थाने में जाकर इस बात की रिपोर्ट लिखवाती है कि उसके लड़की के गांव वालों ने शादी के मंशा से उठा लिया है, अपहरण कर लिया है और 10 लोगों को नामजद भी उसकी मां करती है। उसकी मां कहती है कि उसकी लड़की नाबालिग है और वो लड़की थानाध्यक्ष साहब के पास आकर कहती है कि हम तो बालिग हैं और पांच महीने पहले ही हम शादी के बंधन में बंध चुके हैं और हम दो माह के प्रेगनेंट भी हैं। ये सब थानाध्यक्ष साहब सुनकर एकदम से चुप हो गए। उनको लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, मां कह रही है कि लड़की का अपहरण हुआ है, बेटी आकर थाना में खुद कह रही है कि हम खुद से ही भाग गए थे, और उसके बाद बेटी बता भी रही है कि वो जिस प्रेमी के साथ भागी थी उस प्रेमी से उसने शादी भी कर ली है और शादी करने के बाद वो दो माह की प्रेगनेंट भी है और वो अपने घर नहीं रहना चाहती है बल्कि अपने प्रेमी के साथ रहना चाहती है और उसकी मां जो है वो नहीं चाहती है कि उसकी बेटी उसकी प्रेमी के साथ रहे। बहरहाल अब लड़की का जांच माच हो रहा है। जांच करने के बाद जब इस बात की पुष्टि हो जाएगी कि वो बालिग है, जब इस बात की पुष्टि हो जाएगी कि वाकई में प्रेग्नेंट है, तो हो सकता है कि थानाध्यक्ष साहब उस लड़की को उसके प्रेमी के साथ भेज दे। अगर वो बालिग ना हुई तो हो सकता है कि फिर पेरेंट्स को कस्टडी मिल सकती है। लेकिन मिला जुला कर बात यह है कि देखिए, लड़की घर से भागी और उसके बाद खुद ही थाना पहुंचकर इस बात की गवाही देने लगी कि हुजूर मेरे प्रेमी ने मुझको भगाया नहीं है, मेरा अपहरण भी नहीं हुआ है, बल्कि हम अपने मन से खुद से भागे थे। बाकी आजकल ये बहुत आम हो गया है। आपने छोटू आरती वाला किस्सा भी सुन लिया होगा। छोटू आरती से, आरती छोटू से और छोटू आरती से प्यार करते थे। उसके बाद छोटू को मार दिया गया। आरती ने कहा कि हम जिंदगी भर किसी से शादी नहीं करेंगे और आज की कल की खबर आई है कि उसने शादी कर ली है।
मिला जुला के जो प्यार वाला खबर है वो आजकल बहुत ज़्यादा इसलिए भी आ रहा है क्योंकि देखिए लड़के और लड़की अपने माँ बाप की बात नहीं सुन रहे हैं। उनको लगता है कि उनको किसी से मोहब्बत हुआ है तो वो उसके साथ कहीं भी जाने को तैयार हैं। गोपालगंज के कुचायकोट का यह मामला भी यही कहता है। लड़की की मां 22 जून को इस बात की रिपोर्ट दर्ज करवा चुकी थी थाने में कि उसकी बेटी का अपहरण कर लिया गया है। लड़की खुद अब थाने में आकर पेश हो गई है और कह रही है कि मेरा अपहरण नहीं हुआ है, बल्कि हम तो अपने प्रेमी के साथ गए थे, अपनी मर्जी से गए थे और पांच महीने पहले हमने अपने प्रेमी से शादी कर ली है और हम दो महीने के प्रेगनेंट भी हैं। मतलब ये कि लड़की की मां लड़की को जाने नहीं देना चाह रही होगी, लेकिन लड़की इस बात को लेकर श्योर थी कि उसको अपने प्रेमी के साथ जाना है और वो अपने प्रेमी के साथ चली भी गई। मिला जुला कर उसका जांच के बाद थानेदार साहब या फिर जो पुलिस स्टेशन के अव्वल दर्जे के अधिकारी होंगे वो ये तय करेंगे कि क्या करना है लड़की के साथ। अगर वो बालिग होगी तो डेफिनेटली नियम के हिसाब से उसको अपने प्रेमी के साथ भेज दिया जाएगा और अगर वो नाबालिग होगी तो इसमें और कानूनी प्रक्रिया जो भी होती होगी वो होगा। बाकी आपको इससे सीख लेना है, आपको अपने माँ बाप का बात मानकर घर से भागना नहीं है। कुछ भी करना है तो कम से कम उनसे राय मशवरा लेकर, सलाह लेकर करेंगे तो बेहतर रहेगा। बाकी आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।